राजधानी लखनों में रविवार को प्रात्मिक शिक्षक परिक्षा में चैनित पर्फेक्ट कंपेडिशन एकएडमी के छात्रों का सम्मानित किया गया। देखिए लखनों से संवादाता सोनु भार्तिक रिपोर्ट। सभी लोगों से कहते हैं कि जो भी आज पीटी सी कर रहे हैं वो बच्चे परफ्लेक्ट पोचिंग में जरूर आएं जरूर आएं ये मौका मत पोई मने जितनी दूरी हो दूरी माने नहीं रखती है बात माने रखती है कि सेलेक्शन होने के सब्सक्राइब करते हैं और इस तरीके से हम लोग पूरा सब्सक्राइब कर लेते हैं जिससे बच्चों को हर टापिक में पूरी कि पकड़ हो जाती है और इस तरीके से हर रस हम लोग हर विसाह में ये चीजे करते हैं और इस तरीके से हम लोग जो हैं मैनत कराते हैं जैसे बच्चों का रिजल्ट आता है जैसे 79,000 से इचे बड़ती की बात करें तो हम लोगों के तीनो सेंटर में हम लोगों के जो परफड़ेट डी अकेडमी उसके तीन सेंटर हैं पुरणिया, कपुर्सरा और अलंबाग इन तीनों सेंटर पे लगभग 6,000 बच्चे थे इनमें से 3106 बच्चे अंतिम रूप से चैनित हुए हैं जिनमें से लगभग 600 बच्चों ने जोईन भी कर लिया है इनमें से कुछ बच्चों को आज हमने बुल मैं बहुत अपने आख को भागे साले मानता हूंगे जब यह दोनों लोग आये थे माँ बेटी आये तो इनकी माता जी बहुत निरास्ती इन्होंने का सरी इस उमर में हम पढ़ नहीं पा रहा हैं क्या हम नोकरी पा सकते हैं तो हमने का यह इस बार होनों कि तना मेहनत में आपस विश्यास रखी है मेहनत पे कि आप दोनों लोगों को नोकरी जरूर मिलेगी हदीन क्लास में यह बात होती थी जिस दिन मेरी क्लास होती फृस दिन इन से यही बात होती तक इस बार इतिहास बनाना है जो निया राउत हैं, नोनों कि त्यौनर के बहुत बच्छो से बच्चों की तयारी करा रहे हैं और आगे के बच्चों की भविस के लिए किस तरी के तयारी करा रहे हैं हम लोग सिर्फ सिच्छक भड़ती परिक्षा चाहे वो प्रैमरी की हो चाहे जूनियर की हो चाहे टीजीटी पीजीटी हो हम लोग खाले सिच्छक भड़ती बहुत सारे बच्चे आते हैं पढ़ने के लिए दूरतरा से बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूं नहीं के उचित मांगर्शन और उनके बताए हुए रास्ते पर चलकर ही मैंने इस पंता करी हुई है और मेरा एक्सपीरियंस बहुत ही अच्छा रहा है बहुत ही कम इच्छा की जरूरत थी वो मुझे यहां से मिली और ओवराल में यही कहूंगा कि मेरा एक्सपीरियंस बहुत ही अच्छा रहा है आपको मुखमंद्री ने लेड़ा दिया क्या कहना जाए उसके बारे में यह तो बहुत ही खुशी की बात थी मेरे लिए जब मुझे मत पता चला तक तो मेरे लिए बहुत खुशी की बात थी कि मारे लिए मुखमंद्री जी ने नियुक की बता है क्या रेंग थी और कहां का अस्थान मिला इस्तार मेरी रेंग ओवराल रेंग थी मेरी 7882 और मुझे यही लखनौ जिलावंटित हुआ है मैं माल गुलाक में पोस्ट कारी नौकरी की तैयारी में लगा हुआ है तो आप थोड़ा सा धैरे रखें जो कि यहां की थोड़ा सा मैं कहूंगा कि थोड़ी पॉलिष्टी गड़बर जो कि सौम आने के बाद यौब मिलने तर मिनिमम दो से तीन साल टाइम लग जाता है तो उसमें माता की सब बहुत अहम रोल है अधा करते हैं बच्चों के लिए जो कि उनको धहरी धारण कराते हैं अगर आप बच्चों को धहरी नहीं धारण कराएंगे तो फिर वो आग का मज मताबिक रिजल्ट नहीं देर पाएगा है जो इस पर इक्षट ही तैया देश और दुनिया की सबसे पहले खबर पाने के लिए हमारे चैनल अलाइट 24 न्यूज को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें